हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube channel the Bihari trader 407 में स्वागत है। फिलहाल के दिनों में फॉरेन इन्वेस्टर्स एक सरकारी कंपनी के शेयरों पर बुलिश हैं। यह कंपनी के शेयर पिछले साल अगस्त के पहले हफ्ते में बावन हफ्ते के हाई लेवल एक सौ पैंतालीस दशमलव नौ शून्य रुपये पर पहुंचे थे। इसके बाद शेयर बाजार में इन शेयरों की खूब पिटाई हुई और कंपनी के शेयरों ने एनएसई पर अपना बावन हफ्ते का नया निचला स्तर तिरसठ दशमलव छह शून्य रुपये बनाया। लेकिन हाल के दिनों में फॉरेन इन्वेस्टर्स की दिलचस्पी इन शेयरों में बढ़ी है, जिससे सरकारी कंपनी के शेयरों में तेजी का रुख है। तो जिस सरकारी कंपनी के शेयर की हम बात कर रहे हैं, वे company steel authority of India limited SAIL है। पिछले पाँच दिन में कंपनी के शेयर एनएसई पर करीब सात परसेंट चढ़ गए हैं। एक्सपर्ट्स के मुताबिक सेल और दूसरे मेटल शेयरों में हाल के सेशंस में डिमांड में तेज गिरावट और ग्लोबल मर्चेंडाइज में मेटल के प्राइस के कारण कमजोरी आई है। इसके अलावा सरकार ने स्टील पर 15 परसेंट एक्सपोर्ट ड्यूटी लगा दी है, जिससे कि मेटल कंपनियों को झटका लगा है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि मीडियम से लॉन्ग टर्म में स्टील की डिमांड पटरी पर लौट आएगी तो लंबी अवधि का नजरिया रखने वाले निवेशक मौजूदा लेवल से शेयरों को एक्यूमुलेट करना शुरू कर सकते हैं। SEBI registered investment adviser firm Right Research की फाउंडर सोनम श्रीवास्तव का कहना है कि लेटेस्ट डेटा के मुताबिक सरकारी कंपनी सेल में फॉरेन इन्वेस्टर्स का इन्वेस्टमेंट चार दशमलव पाँच आठ परसेंट है। दिसंबर के मुकाबले यह इन्वेस्टमेंट परसेंट बढ़ गया है, लेकिन एक साल पहले के मुकाबले यह कम है। हालिया डेटा से पता लगता है कि Citi bank NA SAIL stock के सबसे बड़े फॉरेन होल्डर्स में से एक है। इस साल अब तक सेल के शेयरों में करीब चौंतीस फीसदी की गिरावट आई है। ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।